हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। आज फिर से मैं आपके लिए एक बेहतरीन हेयर केयर डीआईवाई लेकर के आई हूं दोस्तों। और सर्दियों के मौसम में अक्सर बालों में बहुत ही ज़्यादा डैंड्रफ हो जाती है, हमारे बाल बेजान बेरुखे हो जाते हैं दोस्तों। मतलब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अक्सर आप सर्दियों में वुलन क्लॉथ्स यानी कि गर्मियों के कपड़े पहनते हैं, जैसे ऊनी कपड़े पहनते हैं, और ऐसे में उसमें क्या होता है, बाल बाल जो है बहुत ही ज़्यादा उलझ जाते हैं और जिससे बाल बेहद रूखे, मुलायम, अजीब से दिखने लगते हैं, बेजान हो जाते हैं। तो ऐसे में आपको जो है बहुत ही अच्छे से देखभाल करने की ज़रूरत होती है। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन haircaretips लेकर के आई हूँ, जिससे आपके बाल बहुत ही सुंदर और खूबसूरत हो जाएंगे। तो दोस्तों आज का ये हेयर केयर डीआईवाई बनाने के लिए मैं आपके सामने बहुत ही सिंपल और इजी सा इंग्रेडिएंट्स यानी कि सामग्री ली हूँ, जो कि हमारा Coconut Oil. दोस्तों Coconut Oil हमारे बालों को बहुत ही खूबसूरत बनाता है। नारियल का तेल, बहुत तरह के मार्केट में नारियल का तेल आता है, एक्स्ट्रा Virgin Coconut Oil तेल भी आता है जो कि कोल्ड प्रेस्ड होता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नेचुरल होता है। आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जैसा कि ब्लू कलर का जो बॉटल होता है अक्सर वो वाला भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, घर घर में इस्तेमाल किया जाता है। नारियल तेल लगाने से आपका जो बाल है बहुत ही अच्छे से हाइड्रेटेड रहेगा और बिल्कुल भी रूखा नहीं पड़ेगा। अक्सर ड्राइनेस की वजह से सर्दियों में ड्राइनेस होता है, उसकी वजह से हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा बेरुखे बेजान हो जाते हैं दोस्तों, और इसी की वजह से हमारे स्कैल्प भी ड्राई होता है। अक्सर लोग आज की डेट में फैशन की दौर में बालों में ऑयलिंग नहीं करते हैं, ऑयलिंग नहीं होती है प्रॉपर तरीके से, जिसकी वजह से उसके बालों में जो है डैंड्रफ हो जाती है, उसके स्कैल्प ड्राई हो जाते हैं और उसी की वजह से जो है हमारे बालों से रूसी, रुई जैसे रूसी वगैरह जो है डैंड्रफ होने लगते हैं, हमारे बाल बेरुखे बेजान हो जाते हैं। तो उसके लिए आपको आज मैं बहुत ही ईजी और सिंपल हेयर ऑयलिंग का तरीका बता रही हूँ, जिससे आपके बाल बहुत ही सुंदर और खूबसूरत हो जाएंगे। तो मैंने लिया था अभी Coconut Oil. Coconut Oil मैंने आपको बताया कोल्ड प्रेस्ड या फिर नॉर्मल जो Coconut Oil ब्लू वाला बॉटल आता है कोई भी ले सकते हैं। अपने अपने जितने भी आपके बालों की लंबाई है उस हिसाब से एक चम्मच या फिर दो चम्मच। तो मैंने यहाँ दो चम्मच के आसपास लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको नारियल तेल में ऐड करना है Castor Oil यानी कि अरंडी का तेल। Castor Oil हमारे बालों की ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। हमारे जो बाल बहुत ही ज़्यादा रूखे टूट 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 जाते हैं ना, जड़ों से निकल जाते हैं, टूटने लगते हैं, तो उसको जो है नए बाल उगाने में काम करता है जो अरंडी का तेल बहुत ही बढ़िया होता है दोस्तों। आप डायरेक्ट जो है अरंडी का तेल नहीं लगाएं अपने बालों को, बालों पे। आप जैसा मैं तरीका बताती हूँ वैसे तरीके से आपको अरंडी का तेल अप्लाई करना है, ठीक है। तो दो चम्मच Coconut Oil में एक चौथाई चम्मच आपने अरंडी का तेल डाल देना है। उसके बाद लेना आपको Vitamin E capsule, जिसको इवियन फोर हंड्रेड करके आपको ईजिली से किसी भी केमिस्ट के शॉप पे, मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा दोस्तों।
जो Vitamin E की कैप्सूल होती है ना, बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन को जो है ग्लो कराता है और स्किन को साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है दोस्तों। बालों की हेयर ग्रोथ बहुत ही अच्छी करता है, मतलब जितनी भी आपके बालों की बढ़ने की रफ्तार है ना, उसको समझो कि दस गुना पंद्रह गुना ये बढ़ा देता है Vitamin E का कैप्सूल। बहुत ही महंगा नहीं होता है, ईज़िली से आपको मिल जाएगा ये आपके अगल बगल के किसी भी केमिस्ट शॉप में। तो यहाँ पे आपको एक या फिर दो एक बार में डालना है। इस तरीके से क्या करना है आपको, किसी भी जैसे सीजर की मदद से उसका जो ऊपर का पार्ट कट करके निकाल ले, या फिर इस तरीके से जो है किसी भी सेफ्टी पिन की मदद से उसमें हल्का सा होल करके उसको इस तरीके से निकाल ले दोस्तों। और उसके बाद इसको सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है। Vitamin E जो है दोस्तों हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छे से कराता है। बालों का टूटना झड़ना रोक करके आपके बालों की जो जो खोई हुई चमक होती है ना, अक्सर विंटर सीज़न में चमक हमारे बालों से निकल जाती है, बेरुखी हो जाती है, बिल्कुल झाड़ू जैसे हो जाते हैं, तो उस चमक को बरकरार करता है। बाल को जो है एक्स्ट्रा कंडीशनिंग देता है दोस्तों, हमारे बालों की कंडीशनिंग भी करता है। मतलब जो नॉर्मल अगर आप ड्राइनेस वाला फीलिंग जो है ना बालों से ख़त्म करके आपके बालों में एक कंडीशनर यूज़ मतलब डाल देता है, आपको बाहर से कोई भी कंडीशनर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके साथ साथ हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी करता है, हेयर फॉल को स्टॉप करता है। तो दोस्तों विंटर सीज़न में अपने बालों की ऑयलिंग ज़रूर करें। जैसे वीक में जैसे अभी कहीं बाहर जाना वाना ना हो तो बालों में ऑयल लगा करके ही रखें, जिससे आपके बालों की जो है खोई हुई चमक नहीं ख़त्म होगी। और ज़्यादातर बाल जो है जब ऑयल लगाते हो ना तो वो बाल आपके ऊनी कपड़ों के साथ उलझेंगे नहीं, टूटेंगे नहीं, और इससे आपके बालों की अच्छी जो है जो सेहत है, हेल्थ है, बरकरार रहेगी दोस्तों। जिस तरीके से आप अपने सेहत की देखभाल करते हैं, अपनी देखभाल करते हैं, उसी प्रकार बालों की भी देखभाल करनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करके और ठंड के मौसम में लगा रहे हैं तो हल्का सा तेल को डबल बॉयलर मेथड होता है ना, पानी खौल रहा है उसके ऊपर से इस तरह से हल्का गुनगुना इसको कर लें। इससे क्या होगा, आपके बालों की जड़ों पे जो है बहुत ही अच्छी सी जो है मसाज होगी। हल्का गुनगुना तेल के मसाज करने से बालों को बहुत ही अच्छी पोषण मिलेगी दोस्तों, और आपका बाल बहुत ही अच्छा से ग्रो करेगा। बिल्कुल भी ठंड भी नहीं लगेगी, बच्चों को भी ये वाला तेल आप, आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो रात में कोशिश करें रात में सोने के पहले ये वाला तेल अपने बालों के पूरे बालों पे स्कैल्प पे लगा करके और इसको मालिश दे। मालिश करना बहुत ही ज़रूरी है, जंपी जिसको बोलते हैं ना। तो हल्का गुनगुना तेल से फ्रेंड्स आपको अपने बालों की जो है अच्छे से मालिश करनी है। आप देख सकते हैं मेरे बाल बाल मेरे बहुत ही अच्छे हैं क्योंकि मैं अपने बालों की देखभाल बहुत ही अच्छे तरीके से करती हूँ। अपने बालों की देखभाल करना सभी को चाहिए दोस्तों। जिस प्रकार जिस प्रकार मैं करती हूँ उसी प्रकार आप भी करें। बालों की जड़ों पे जो है स्कैल्प पे, वहाँ पे आपको अच्छे से ऑयलिंग करनी है। ऑयलिंग हमेशा वीक में दो बार ज़रूर करें। बालों को अच्छी पोषण मिलेगी और आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी। बालों की लंबाई बढ़ेगी और जो टूटते झड़ते हुए बाल है ना, वो कम हो जाएँगे और एक नए बाल भी उगना शुरू हो जाता है। अगर आप कंटिन्यू इस प्रकार से ऑयलिंग देते हो अपने बालों की तो। और दोस्तों, और एक बात, ठंड के मौसम में अक्सर लोग शैम्पू बहुत कम करते हैं तो इससे क्या होगा, आपके बालों में और भी ज़्यादा गंदगी रहती है, जमी रहती है स्कैल्प में। तो जैसे नॉर्मली आप बालों की शैम्पू करते वैसे ही दो बार ज़रूर करें, बालों को साफ़ सुथरा रखें, इससे आपके बाल हेल्दी रहेंगे, सुंदर दिखेंगे और टूटना झड़ना तो बिल्कुल कम ही हो जाएगा। तो बहुत ही ईजी तरीका है, पूरे बालों पे अच्छे से जो ऑयलिंग करें, डीप ऑयलिंग करना ज़रूरी होता है। पहले स्कैल्प पे लगाएँ, पूरे उसके बाद पूरे बालों पे लगाएँ और कोशिश करें रात भर लगा रहने दें। दस पंद्रह मिनट लगा के मालिश करना बहुत ही ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोग तेल लगा तो लेते हैं पर पूरे बालों की मालिश नहीं करते हैं, तो मालिश करना बहुत ही ज़रूरी है अपने फिंगर टिप की मदद से इस प्रकार से। और इस तरीके से आप जब मालिश करोगे ना तो तेल जो है पूरे बालों के अंदर तक जाएगा, स्कैल्प के अंदर तक जाएगा और बहुत ही बढ़िया पोषण मिलेगा बालों को और बालों का टूटना झड़ना बहुत ही कम हो जाएगा, ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी। तो आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही बढ़िया हैवी ऑयलिंग की है। तो इस प्रकार आपको भी हैवी ऑयलिंग करनी है बाल में, लगभग रहने दें दस पंद्रह मिनट लगा करके, मतलब दस मिनट मालिश करें, ओवरनाइट छोड़े। अगर आपके पास ओवरनाइट छोड़ने का टाइम नहीं है तो फिर इसको आप आप शैम्पू करने के दो घंटे पहले भी लगा सकते हैं। उसके बाद आपको अच्छे से शैम्पू कर लेना है, बालों को धो लेना है, साफ़ कर लेना है और उसके बाद आपको पहले बार के इस्तेमाल से दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आपके बालों में फ़र्क दिखेगा। बाल बहुत ही स्मूथ, सिल्की, शाइनी, बहुत ही बढ़िया दिखेगा दोस्तों। तो विंटर सीज़न में हेयर केयर को ज़रूर करें, अपने बालों की देखभाल ज़रूर करें। आपके बाल बहुत ही सुंदर रहेंगे, हेल्दी लगेंगे, लंबे घने मजबूत होंगे। तो मैंने मेरे बाल की हमेशा देखभाल करती रहती हूँ, आप भी करते रहिए और कमेंट्स करके हमें अपने अनुभव ज़रूर शेयर करें दोस्तों। कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए।